अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि sijil tijari kaise renew करते हैं और sijil tijari renew करने में कितना अमाउंट लगता है और मैं आपको रिन्यू करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए सब कुछ वीडियो में देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आप गूगल ओपन करेंगे, आपने गूगल में सबसे पहले सर्च करना है W W dot E C R dot M C dot G O V dot S A. मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके आप यहां पर आ सकते हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की वेबसाइट है, आप यहां पर आ जाएंगे और आप इसको सर्च करेंगे। जैसे आप सर्च करेंगे तो आप इसके वेबसाइट पर आ जाएंगे। आपने यहाँ नीचे क्लिक करना है, लिल इस्तिमरार इदगत है ना, जो आपको फिंगर दिख रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने नफास के थ्रू लॉगिन करना है। उससे पहले हम लैंग्वेज चेंज कर लेते हैं। लैंग्वेज चेंज करेंगे, उसके बाद हम नफास से लॉगिन करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आप यहाँ से नफास के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो नीचे आपको अबशिर का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल के भी आप लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं अबशिर के यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करता हूँ। यूज़र आईडी और पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपके पास ओटीपी जाएगा, आपने ओटीपी यहाँ पे एंटर करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही फ्रेंड्स आप मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की वेबसाइट में आप लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ ये आ गया आपका होम पेज। आपने जाना है कमर्शियल रजिस्ट्रेशन में। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जितने भी सिजिल आपके होंगे सारे यहाँ पे शो कर देगा। देखिए यहाँ पे इतने सारे सिजिल हैं, ये सारे एक्सपायर हैं। अगर आपने और भी देखना है तो आप यहाँ नीचे दो नंबर तीन नंबर पे क्लिक करेंगे, जितने भी सिजिल होंगे सब यहाँ पे शो कर देंगे। तो जो मेरे सिजिल है ये जो करंटली एक्टिव है, मुझे इसको रिन्यू करना है क्योंकि दस दिन बाद यही एक्सपायर है। ये जो डेट है बाईस चार दो हज़ार चौबीस, ये बाईस चार दो हज़ार चौबीस का एक्सपायर है, तो मुझे इसी को रिन्यू करना है। रिन्यू करने के लिए आपने ऊपर क्लिक करना है रिकॉर्ड प्रोसीजर्स, आपने इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक फीचर मिलेगा रिन्यू दिस सी आर, यानी कि कमर्शियल रजिस्ट्रेशन नंबर। आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपने टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करना है यहाँ पे और स्टार्ट योर एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। आपने सिजिल को सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उससे पहले देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि ये एक साल से पाँच साल तक का रिन्यूअल है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक साल ही दिखा रहा है, उससे ज़्यादा सेलेक्ट हो ही नहीं रहा है। यानी कि एक साल का सिजिल रिन्यू होगा, उससे ज़्यादा नहीं हो रहा है। आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते फ्रेंड्स यहाँ पर फ़ीस आ जाएगी कि आपको कितना फ़ीस पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में दो सौ रियाल जो आपका है ये आपका सिजिल का रसूम है, यानी कि सिजिल का फ़ीस। उसके बाद है सात सौ बीस रियाल, ये आपका गुरफा तिजारिया है। उसके बाद पाँच सौ है, ये आपका नेशनल एड्रेस उनवान अल वतनी का, यानी सारे ये चीज़ रिन्यू होंगे साथ में, गुरफा तिजारिया, उनवान अल वतनी और सिजिल, ये सारे साथ में एक साथ रिन्यू होंगे। इसका टोटल अमाउंट आपको आएगा नीचे पंद्रह सौ अट्ठाईस रियाल। आपने सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पेमेंट्स दिखा रहा है पेमेंट करने को, तो आपको यहाँ पे ये पे करना है। आप यहाँ سداد से पे कर सकते हैं या कार्ड से पे कर सकते हैं। मैं कार्ड से पे करता हूँ। पे विथ क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करेंगे आप। उसके बाद यहाँ पर मदा कार्ड है या फिर क्रेडिट कार्ड, तो आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मदा कार्ड यूज़ कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। आपने यहाँ कार्ड होल्डर का फर्स्ट नेम डालना है और कार्ड होल्डर का last name, card number, card का एक्सपायरी डेट और कार्ड का एक्सपायरी मंथ, कार्ड का सीवीवी नंबर, यानी कि सारे इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पे एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन डाल देता हूँ, card number, card holder name, expiry date, CVV number सब डाल के हम पे पे क्लिक करेंगे। जैसे हम पे पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे जहाँ पर आपको ओटीपी एंटर करना है। जो कार्ड आपने एंटर किया है उस पर ओटीपी जाएगा, आपने ओटीपी एंटर कर देना है। तो मेरे पास यहाँ पे ओटीपी आ गई है, मैं ओटीपी एंटर करता हूँ। उसके बाद आपने सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका पेमेंट स्टार्ट हो जाएगा। बट यहाँ पर देखिए पेमेंट ट्रांजैक्शन नॉट कंप्लीटेड, यहाँ पर पेमेंट फेल हो गया है। अगर आपको भी ऐसा हो जाता है तो आपने क्या करना है, आपने बैक आना है। बैक आने के बाद आपने फिर से पे करना है। पे विथ कार्ड पे फिर से क्लिक करेंगे। आप سداد यूज़ करें, سداد आपका फेल नहीं होगा, कार्ड नंबर हो जाता है कभी-कभी। तो फिर से मैं कार्ड का इन्फॉर्मेशन डालता हूँ और पे पे क्लिक करता हूँ। तो ये फिर से ओटीपी आ गई है। तो मैं ओटीपी एंटर करता हूँ और सबमिट पर क्लिक करता हूँ। देखिए इस बार क्या आता है। यहाँ पर दिखा रहा है कि duplicate record, transaction already process. बोल रहा है कि आपका जो पहले वाला ट्रांजैक्शन था वही हो चुका है, तो आप डुप्लीकेट ट्रांजैक्शन नहीं करो, यानी कि पहले वाला पेमेंट हो गया, सिर्फ फेलियर दिखा रहा था लेकिन फेल हुआ नहीं, पेमेंट हो गया है। आपके साथ ऐसा हो जाए फ्रेंड तो आपने क्या करना है, आपने फिर से होम पेज पे आना है। उसके बाद ऊपर दिखेगा आपको माई रिक्वेस्ट, आपने माई रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। जो आपने रिक्वेस्ट किया था यहाँ पर आपका रिक्वेस्ट आ जाएगा। तो ये देखिए रिक्वेस्ट नंबर है और यहाँ पर दिखा रहा है वेटिंग फॉर पेमेंट, बोल रहा है पेमेंट के लिए वेट कर रहा है, पेमेंट हुआ नहीं है। बट थोड़ा आप वेट करेंगे, दो चार मिनट दस मिनट के बाद आप रिफ्रेश करेंगे तो आपका यहाँ पर पेड हो जाएगा। तो तकरीबन पाँच छः मिनट के बाद मैंने जब इसको फिर से रिफ्रेश किया तो अभी भी पेंडिंग में है, थोड़ा वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पेंडिंग दिखाता है वेटिंग फॉर पेमेंट, लेकिन ये पेमेंट हो चुका है। इसको देखने के लिए अगर आप आपको यहाँ बाजू में आई बटन दिखेगा ना, आपने इस आई बटन में जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारी डिटेल्स आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए क्या आता है, देखिए यहाँ पर ऑर्डर स्टेटस पेड, आपका जो अमाउंट है वो पेड हो गया। आप यहाँ से इसका इनवॉइस डाउनलोड कर सकते हैं। इनवॉइस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप फिर से नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा।
बैक टू दिस रिक्वेस्ट, आपने बैक टू दिस रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ऑर्डर स्टेटस कंप्लीटेड, यानी आपका सिजिल रिन्यू हो गया है। उसको प्रिंट करने के लिए आपने सिंपली प्रिंट पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपका सिजिल यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए डाउनलोड हो रहा है। और इसका पेमेंट रिसीट डाउनलोड करने के लिए आप नीचे आएंगे, आपने इनवॉइस पे क्लिक करना है। जैसे आप इनवॉइस पे क्लिक करेंगे तो आप पेमेंट वाले पेज पे फिर से आएंगे तो आपको यहाँ पे ऊपर मिलेगा प्रिंट का ऑप्शन। आप यहाँ से प्रिंट करके आप प्रिंट रिसीट डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मैं सिजिल आपको दिखाता हूँ। ये देखिए सिजिल मेरी ओपन हो रही है। ये देखिए सिजिल, और मैं आपको डेट दिखाता हूँ नीचे। ये देखिए डेट, ये आपका चार दस चौदह सौ पैंतालीस था, अब चौबीस दस चौदह सौ छियालीस हो गया। अब यहाँ पर बाईस चार दो हज़ार पच्चीस हो गया, यानी कि एक साल का सिजिल बन गया है। ये सिजिल आपको इंग्लिश में दिख रही होगी, लेकिन आपके पास अरबिक में आएगी। चाहे भले आप लैंग्वेज इंग्लिश चेंज कर लें, तब भी आपकी सिजिल अरबिक ही रहेगी। इसको ट्रांसलेट करना पड़ता है, मैंने इसका ट्रांसलेशन किया है, उसको फ़ीस पेमेंट करना पड़ता है सिजिल को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए। तो मैंने एक साल पहले किया तो मुझे काम लगा था इसलिए, नहीं तो आपके पास अरबिक में ही सिजिल आएगा। तो चलिए पेमेंट रिसिप्ट भी डाउनलोड कर लेते हैं। ये देखिए पेमेंट रिसिप्ट भी डाउनलोड होने लगी। और आपको अरबी में कैसे प्रिंट करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो यहाँ से ये देखिए पेमेंट रिसीट, ये देखिए सात सौ बीस रियाल जो है ये रसूम तजदीद गुरफ़ा तिजारिया है। रसूम तजदीद sijil tijari दो सौ रियाल है। रसूम तजदीद सिजिल अनवान अलवतनी पाँच सौ रियाल है। यानी सब मिला के आपका पंद्रह सौ अट्ठाईस रियाल आ गया। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अगर आपको इन फ्यूचर कभी सिजिल प्रिंट करना पड़ गया तो आप कहाँ से प्रिंट करेंगे। आप फिर से वेबसाइट के होम पेज पे वापस आएंगे लॉगिन करने के बाद। तो सबसे पहले आप इसका लैंग्वेज चेंज कर लेंगे, अरबी कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा सिजिल्ला तिजारिया। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ दूसरे नंबर पे मेरा सिजिल है, दो नंबर पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये सिजिल आ गई। उसके बाद आपने यहाँ आखिर में ये देखिए यहाँ पर भी डेट दिखा रहा है बाईस चार दो हज़ार पच्चीस। आपने आखिर में यहाँ पे क्लिक करना है तिबा। तो यहाँ पर तिबा सिजिल अरबी है और नीचे इंग्लिशी है। आपको अरबी प्रिंट करना है तो आप ऊपर से अरबी कर सकते हैं, नीचे आप इंग्लिश प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी सिजिल यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी अरबी में। मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि अरबी में सिजिल कैसे आई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे सब कुछ अरबिक में आ गया, जिस तरह का सिजिल होता है, पहले इंग्लिश में था। तो आप यहाँ नीचे आपको जो डेट मिलेगा वो हिजरी में डेट मिलेगा, अरबिक डेट मिलेगा आपको यहाँ पे चौदह सौ छियालीस। अगर आपको यहाँ पे प्रिंट करना है और प्रिंट करने के लिए आपको सिर्फ सिंगल पेज प्रिंट करना, सिर्फ ये बीच वाला जो sijil tijari है, तो वो कैसे प्रिंट करेंगे? क्योंकि आप जब प्रिंट पे क्लिक करते हैं तो आपको तीन तीन पेज आ जाता है। पहले बार क्यू आर कोड आ जाता है, उसके बाद सिजिल, उसके बाद नीचे एक और पेज आ जाता है। उसको प्रिंट करने के लिए फ्रेंड्स आपने सिंपली प्रिंट पे जब क्लिक करेंगे आप, तो आप यहाँ पे जो आपका ऑल है आपने यहाँ पे कस्टम सेलेक्ट करना है और यहाँ पर दो नंबर पे sijil tijari है ना, तो आपने यहाँ पे दो टाइप करना है, तो सिर्फ आपका सिजिल आ जाएगा। आप यहाँ से इसको पीडीएफ में ऐसे सेव कर सकते हैं या प्रिंट करना है तो आप इसको डायरेक्टली इस तरह से प्रिंट भी कर सकते हैं। तो I hope friends आपको वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.